और अब आमंत्रित हैं, शिरी सुनील भार्ती मित्तिल जी, चेर्मिन भार्ती एंटरप्नाइजिस, उनसे निवेदन है, सम्मानित सभा को संबोधित करने के लिए. आदिने पधान मंत्री, लोक प्रियर मोदी जी, श्रीय अच्वनी वैशनव, शहान जी, सेक्टरी टेलेकॉम, मेरे इंडस्ट्री के साथ ही मुकेश अमानी जी, कुमार बिरला, मेरे पुराने हमसफर राजीव चंदर शेकर, जो यहाँ आज माजूद हैं, दिस्टिंगुश गैस, और बहुत सारे लोग यहाँ पे जो पिछले कई दश्कों से परिसाथ चली कौम में चले हैं, उन सब का इस्वागत है। करकमलों से ये एक देश में नई जागरुता लाएगी, एक नई एनरजी लाएगी, और इससे जैसे अवे मुकेश ने भी बताया, कि बहुत सी नई opportunities हमारे देशवासियों के लिए खुलेगी, जो rural areas हैं, जो आज शायद कुछ अभाब महसूस कर रहे हैं, उनको हर चीज़ से जोड़ा जाएगा, और सबसे important बात जो मैं कहना चाहूंगा, कि हमें इस बात का गर्व है, और हम बहुत भागेशार ही हैं, कि हमारे पास आज एक ऐसे लीडर हैं, जो technology को बारीकी से समझते हैं, और बाखूबी से सजाते हैं, मैं दुनिया में जाता हूँ, बहुत लोगों से मिलता हूँ, technology की appreciation तो शायद बहुत leaders करते हैं, और उसकी बारीकी से समझ और उसकी जोड़ना देश की उनिती के लिए, मेरे हिसाब से शायद, जो मोदी जी कर सकते हैं, वो कोई भी और नहीं नहीं कर सकता, मैंने बहुत close से देखा है, जब गुजरात में चीप अनिस्टो थे, तो इगराम लाने वाले satellite connectivity से सारे गाउं को गुजरात में जोड़ा गया, तकि state administration से उनको जल्द से जल्द हर चीज़ महया कराई जाए, drip irrigation का का काम हिंदोस्तान में सबसे पहले पज़ा आगे निकलता था, industry की support के लिए सबसे आगे आते थे, क्योंकि उनको मालूम है कि इससे employment बढ़ेगी, इससे opportunities बढ़ेगी, तो आज हम से बहुत भागेशाली हैं, कि आप जैसे नेता देश को आगे बढ़ा रहे हैं, आपने कुछ आके सब के सामने vision रखे, उसमें digital India का एक बहुत दुरगती होती, आपने आके जब यो digital vision दिया, उससे एक acceleration हुई, और मैं मुकेश को ही आप सराना करूँगा कि उन्हें आके जो हम 4G अलरी चला रहे थे, उसको बहुत गती दी, और हम सब को भागना पड़ा बहुत तेज से, पकरना पड़ा, और जब pandemic की मार तो रातो रात traffic, कहरों से गाउ में पुचाया, गफ्तरों से घरों में पुचाया, इस देश की एक मिनट के लिए भी धड़कन नहीं रुखी, हमारा काम लगातार चलता रहा और ये digital vision को उसका शरे जाता है, मोदीज इन्हें बात की, make in India की, इन्होंने नारा लगाया, ला नहीं बन पाएगी, खासता और पे electronics में, 500-600 billion dollar की हम import करते हैं, मेरे को उमीद नहीं थी, उससे थोड़ी उमीद आई, पर आज तो ये reality बन गई है, कि ये देश manufacturing का देश बनने जा रहा है, डिजितल के साथ उन्होंने स्टार्ट अप इंडिया का नारा लगाया, हर महीने यूनिकॉन पैदा होने शुरू हो गए है, और मेरा ये मानना की 5G के तहट, आने वाले सालों में, सैंक्रों यूस केस, हजारों और रांतपनेयर, और दरजनों और यूनिकॉन इस देश में पैदा होंगे, वो भी उसका स्ट्रे स्टार्ट अप इंडिया को जाता है, मोधी जी चालिस साल पहले, इसी अक्टूबर में, उन्नी सो ब्यासी में, ताइवान में, मैंने एक पुछ पटन टेलिफून देखा, और उसको हिंदोस्तान में लेके आया, यहां पे उसकी मैनि काम में कदम रखा था चालिस साल पहले, आज फाइव जी में आगे सबसे आगे चलके इस देश की सेवा में जुती हुई है, मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि भारती के सब लोग और एर्टिल के सब लोग पूरे जोर से, पूरी अपना हिम्मत से फाइव जी को देश में फिलाएंगे, और 2023 मार्च तक काफी शहरों में और 2024 मार्च तक सारे देश में फाइव जी का फिलाब करेंगे, और आज जहां जब आप लॉंच करेंगे इस फाइव जी को, तो आठ शहरों में आज फाइव जी एर्टिल की तरफ से उपलब्द होगा, दिल्ली, वारा नसी, मुंबई, बैंगला और कई शहरों में, तो मैं आपको बहुत धन्यावाद दूँगा, कि आपने आके यहां आज सबकी शोबा बढ़ाई है, खास तोर पे मैं कॉंग्रेचलेट करूँगा, डियोटी को और सीवाए को, जिनोंने आज इस आइमसी को एक वर्ल कॉंग्रेस के लेवल पे आज लेके गए हैं, आज अगर आप बहार जाएंगे तो देखेंगे कि दुनिया में कहीं भी आप एक्जिबिशन देखेंगे, उससे आज हाँ कम नहीं है, बहुत बहुत धन्यावाद.